नवस्कार दोस्तों जेम्स सैंडर्सन नौसो विकर्ट लेने वाले इंग्लेंड के पहले केनबाज बन गए हैं बहुत बड़ा रिकॉर्ड उन्होंने अच्छीव किया है यार क्या केनबाज है और 900 इंडर्नेशनल विकर्ट लेना याद मामूली बात नहीं बहुत महनत चाहिए बहुत स्किल्स चाहिए बहुत क्लास चाहिए जो इस गेनबाज में है भारत के खलाफ चौते टेस्ट मैच में उपकप्तार अजिंक्या रहाने को आउट करते ही इंग्लाइन के तरफ से 900 विकर्ट लेने वाले जेमी एंडर्सन पहले गेनबाज बन गए है और विश्व में किसने किसने उनसे पहले 900 विकर्ट लिये हैं ये मैं अपनी इस रिपोर्ट में आपको बताता हूँ दरसल ये उपलब भी जेम्स एंडर्सन ने 373 में मैच में हासिल की है 18 साल पहले इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू करने वाले 38 वर्शी एंडर्सन ऐसा करने वाले इंग्लाइन के पहले और दुनिया के छटे नंबर के गेनबाज बन गए है इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे जाधा विकेट लेने का रिकॉर्ड फिलाल मुथाया मुरली धरन के नाम शामिल है जिन्होंने 495 मैचों में 1347 विकेट चटकाए हैं सबी इंटरनेशनल विकेट की बात हो रही है जिसमें टेस्ट मैच भी शामिल है वंडे भी शामिल है और साथे सार्थी ट्वेंटी भी शामिल है इसके बाद यानिकी मुथायाब मुर्ली धरन एक नंबर पर है 1347 विकेट नोने चटकाए हैं दूसे नंबर पर है उस्टेलिया के शेन वॉन जिन्होंने 1001 विकेट चटकाए हैं 349 मैचों में तीसे नंबर पर भारत के दग्रेट अनिल कुमले हैं जिन्होंने 956 विकेट अपने नाम किये हैं 403 मैच में चौते नंबर पर इस लिस्ट में हैं ग्लेन मगरा जिन्होंने 376 मैचों में 949 विकेट अपने नाम किये हैं और फिर पाचवे नंबर पर हैं पाकिस्तान के पूर्व तेज गेनबाज वसी मकरम जिन्होंने 460 मैच में 916 विकेट हासल किये हैं तो ऐसा लग रहा है इस लिस तो उनके कहीं नहीं गए और 50-60 विकेट अगर हो जाते हैं तो वो लगबग जो अनिल कुमले का 956 का रिकॉर्ड है उसको तो तो तोड़ी सकते हैं क्योंकि 1001 का जो रिकॉर्ड है शेन बॉन का वो फिलाल थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है लेकिन फिर भी आप यह भी ब वो शुक्रिया